हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम UP board class seventh की मैथ पढ़ेंगे और इसकी है अभ्यास 1A। देखिए, पहली जो इकाई है इसका नाम है परिमेय संख्याएं। तो पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि परिमेय संख्या क्या होती है, उसके बाद हम अभ्यास सॉल्व करेंगे। तो देखिए, परिमेय संख्या क्या होती है? वह संख्या जिसे हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं। परिमेय संख्या को अंग्रेजी में बोलते हैं रेशनल नंबर। अंग्रेजी भी आप ध्यान रखा करें, रेशनल नंबर यानी कि परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या वो होती है जिसे हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं। मतलब p भी एक संख्या है, q भी एक संख्या है, ठीक है। जैसे मान लो दो बटे तीन है तो ये एक परिमेय संख्या है, मतलब ये भिन्न होती हैं, यही होती हैं परिमेय संख्याएं। लेकिन इसकी एक शर्त होती है कि जो p है यानी कि जो अंश वाली संख्या, ऊपर क्या होता है अंश, और नीचे ये नीचे वाली संख्या कहलाती है हर, अंश और हर, ये या, याद रखना आपको। अब ये जो अंश होता है ये कोई पूर्णांक होना चाहिए। पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक बेस धनात्मक और ऋणात्मक, ये दोनों संख्याएं होती पूर्णांक। जैसे ठीक है, ऋण दो है या प्लस दो है, प्लस दो को हम केवल दो लिखेंगे, प्लस नहीं लगाएंगे। आठ है, जीरो भी हो सकता है, ये भी ध्यान रखना। तो ये सब क्या है? पूर्णांक। अब जो Q है ये नॉट इक्वल टू जीरो, इसे बोलेंगे नॉट इक्वल टू जीरो या बराबर नहीं, ठीक है। जैसे मान लो ऐसे बराबर लगा के और इस तरह क्रॉस कर दिया तो इसका अर्थ होता है, हिंदी में बोलेंगे बराबर नहीं है, अंग्रेजी में not equal to, not equal to. तो Q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब नीचे की संख्या कभी भी जीरो नहीं होगी। जैसे दो बटे जीरो ये परिमेय संख्या नहीं है, लेकिन ऊपर की संख्या तो जीरो हो सकती है। जीरो बटे दो ये तो परिमेय संख्या है, ठीक है। तो परिमेय संख्या क्या क्या है? जैसे एक बटे दो, ठीक है ना, चार बटे पाँच, कोई भी माइनस चार बटे पाँच, परिमेय संख्या माइनस की भी हो सकती है, अंश माइनस का हो सकता है, या ये माइनस बिल्कुल बीच में लग सकता है, या अंश और हर में, या हर की संख्या केवल माइनस की हो सकती है। ये सब क्या होती है? परिमेय संख्या। अब हम समझते हैं आगे धनात्मक परिमेय संख्या क्या होती है, जो धन की होती है। दो बटे तीन, माइनस दो बटे तीन भी धनात्मक परिमेय संख्या है, क्योंकि माइनस दो बटे तीन है, जैसे माइनस तीन, माइनस माइनस कट जाएगा, बचेगा तो यही। तो जिसमें अंश और हर में दोनों में माइनस लगा है वो भी धनात्मक परिमेय संख्या, ध्यान रखना। ऋणात्मक क्या होती है? जिसमें या तो अंश में माइनस लगा हो या हर में, ठीक है, केवल एक जगह, अंश हर में दोनों ने दोनों में नहीं होना चाहिए।
अब हम देखते हैं अभ्यास इसकी। अभ्यास 1a, निम्नांकित पूर्णांकों को, ये क्या है, पूर्णांक, परिमेय संख्याओं के रूप में लिखिए जिनका हर एक हो। तो इन सब के नीचे हर एक लिखना है और तो ये क्या हो जाएंगी, परिमेय संख्या बन जाएगी। परिमेय संख्या देखो सात बटे एक हो गया, माइनस सात बटे एक, तो पी बटे क्यू के रूप, रूप में हो गई। और वैसे भी कोई भी जो संख्या होती है उसके बटे में हम एक लिख सकते हैं, जैसे आठ है अकेला आठ, इसके बटे में हम एक लिख सकते हैं। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए क्या आठ अकेला आठ एक परिमेय संख्या है, तो उत्तर होगा हाँ, क्योंकि इसके बटे में एक लिखेंगे तो पी बटे क्यू के रूप में तो हो ही जाएगा, तो ये परिमेय संख्या हो जाएगी। तो इनको क्या करना है, इसमें तो क्वेश्चन में दिया है कि इन सभी के नीचे क्या करना, हर एक होना चाहिए। तो ग्यारह के बटे में एक, ठीक है, सत्ताईस बटे एक, माइनस पैंतालीस बटे एक, इकहत्तर बटे एक, ये सब क्या हो गई, परिमेय संख्या। अगला क्वेश्चन पूछा गया है माइनस चार बटे पाँच को ऐसी परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका अंश है, ठीक है ना। देखो जैसे मान लो अंश बदलना है, माइनस चार बटे पाँच है, इसको ऐसा बदलना है कि जिसका अंश आठ हो जाए। अभी अंश कितना है, माइनस चार, माइनस चार में कितने का गुणा करेंगे आठ हो जाए, प्लस आठ हो जाए, ठीक है ना। तो माइनस चार में माइनस दो का करेंगे, जब भी तो दो दूना चार होगा, माइनस माइनस प्लस आठ हो जाएंगे। अब एक रूल होता है कि जितने का गुणा हमने अंश में किया है, जैसे माइनस दो का किया, उतने का ही हम हर में कर देंगे, जितने का अंश में उतने का हर में। तो ये कितना हो जाएगा, चार दूना आठ, माइनस माइनस प्लस आठ, पाँच दूनी दस, माइनस दस, ये आंसर। देखो माइनस चार बटे पाँच को ऐसी परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कर देना है जिसका अंश है आठ, तो माइनस चार का अंश की जगह कितना हो गया, आठ। अगला, इसी संख्या को माइनस चार बटे पाँच को ऐसी परिमेय संख्या के रूप में बदलना है जिसका अंश कितना हो जाए, माइनस सोलह। तो क्या करेंगे, चार का गुणा करेंगे, माइनस चार का नहीं चार का, क्योंकि चार चौकी सोलह, तो माइनस लगा रहेगा। अब माइनस चार का अंश में गुणा किया तो माइनस चार का ही हर में, चार चौके सोलह, चार पंचे बीस। आगे देखते हैं, माइनस चार बटे पाँच को ही बदलना है ऐसा कि अंश कितना हो जाए, माइनस सॉरी बीस प्लस के बीस, तो माइनस पाँच का गुणा करेंगे तभी तो पाँच चौके बीस होगा, माइनस माइनस प्लस, माइनस पाँच का ही हर में, पाँच चौके बीस, पचम पच्चीस।
आगे माइनस के चौबीस कितने का गुणा करेंगे, माइनस चार बटे पाँच, इसमें करेंगे हम छः का, प्लस के छः का, जब ये तो माइनस चौबीस होगा, छः चौके चौबीस, छः पंचे तीस, तो ये है। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा। तीसरा क्वेश्चन है माइनस पाँच बटे माइनस सात को ऐसी परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका हर है, जिसका हर कितना है सात। अभी माइनस सात था तो प्लस सात करना है, कैसे होगा ये, माइनस पाँच बटे माइनस सात, प्लस सात कब होगा, जब हम इसमें माइनस एक का गुणा करेंगे। तो देखो सात एकम सात, सात का तो सात ही रहेगा, माइनस हट जाएगा, अब ऊपर माइनस लग जाएगा। देखो जितने का गुणा हर में उतने का ही अंश में होगा। पाँच एकम पाँच, माइनस माइनस प्लस पाँच, सात एकम सात, तो ये हो गया। देखो माइनस पाँच बटे माइनस सात ऐसी संख्या के रूप में बदल गई जिसका हर कितना हो गया सात। तो देखो ये है। अब अब ऐसा बदलना है कि जिसका हर कितना हो जाए, हर बार हर को ही बदलना है, ठीक है। चौदह हो जाए, माइनस चौदह, तो माइनस पाँच बटे माइनस सात कितने का गुणा कर देंगे, दो का, केवल दो का, पाँच दूनी दस, माइनस दस बटे सात दूनी चौदह, ठीक है, माइनस के, तो माइनस दोनों हैं तो दोनों के पास कोष्टक रखेंगे। यहाँ पर इक्कीस है तो माइनस पाँच बटे माइनस सात को कैसा बदलना कि इक्कीस हो जाए, तो कितने का गुणा करेंगे, माइनस तीन का, इधर भी माइनस तीन का, पाँच तीन पंद्रह, माइनस माइनस प्लस सात तीन इक्कीस। इसके बाद अगला है माइनस पैंतीस, इसी को बदलना है, माइनस पाँच बटे माइनस सात, तो कितने का गुणा करेंगे हम, सात में पाँच का, माइनस चाहिए तो प्लस पाँच का करेंगे, पचम पच्चीस, माइनस लगा रहेगा, चिन्ह का जरूर ध्यान रखना है, माइनस प्लस में स्टूडेंट ज़्यादा गलती करते हैं, सात पन्ना पैंतीस माइनस। इसके बाद हम आगे देखते हैं, निम्नांकित परिमेय संख्या के हर को धनात्मक बनाइए। हम इसका हर जो ऋणात्मक है ये धनात्मक बनाना है। एक बार हम लिखेंगे ये धनात्मक कब बनेगा, जब इसमें माइनस एक का गुणा होगा। तो माइनस एक का हर में किया तो माइनस एक का ही अंश में। कोष्टक जब माइनस लगा होता है संख्याओं को कोष्टक में रखते हैं, नौ एकम नौ, ग्यारह एकम ग्यारह। इसके बाद अगला अगला जो है ग्यारह बटे माइनस सत्रह, इसमें सभी में माइनस एक का गुणा कर देना अंश और हर में, ग्यारह एकम ग्यारह माइनस ग्यारह, सत्रह एकम सत्रह, माइनस माइनस प्लस, यहाँ पर ये माइनस लगा रहेगा, माइनस चार बटे माइनस के उन्नीस, कितने का गुणा करेंगे, माइनस एक, माइनस एक का, चार एकम चार, उन्नीस एकम उन्नीस, बराबर के नीचे ही बिल्कुल बराबर लगाते हैं, ठीक है। सात बटे माइनस के तेरह, माइनस एक का गुणा करेंगे, सात एकम सात, तेरह एकम तेरह। ये हो गया सवाल। इसके बाद अगला देखते हैं। निम्नांकित परिमेय संख्या के अंश को धन पूर्णांक बनाइए। तो हमें इसमें बदलना है अंश को। अंश को क्या बनाना है? धन पूर्णांक। ये धन बना देना है, ऋण का है अभी धन का बना देंगे, यानी कि प्लस का। कितने का गुणा होगा? माइनस एक का, तभी तो सात एकम सात, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। सेम इसी जैसी है बिल्कुल। सात एकम सात, तेरह एकम तेरह, माइनस के कोष्ठ, माइनस की संख्या कोष्ठक में रखेंगे। माइनस के ग्यारह बटे माइनस उन्नीस, माइनस एक का गुणा, इधर भी माइनस एक का गुणा, ग्यारह एकम ग्यारह, उन्नीस एकम उन्नीस हो गया ये। माइनस अठारह बटे तेईस, माइनस एक का गुणा करेंगे, अठारह एकम अठारह, तेईस एकम तेईस, इधर भी उन्नीस एकम उन्नीस और बटे तेईस एकम तेईस, ये हो गया। इसके बाद हम आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, परिमेय संख्याओं को सरलतम रूप में लिखिए। सरलतम रूप में लिखना है माइनस उन्नीस बटे इक्कीस। देखिए सरलतम रूप क्या होता है, ऐसी संख्या सोचना है जिसका भाग माइनस नौ में भी चला जाए, नौ में और इक्कीस में भी चला जाए, तो ऐसी संख्या तीन है। तो इसे तीन तरका नौ, तीस सात ही इक्कीस, माइनस तीन बटे सात। जब आप पेपर में सॉल्व करेंगे तो ये काटेंगे नहीं, इतना ध्यान रखना है। इसके बाद आगे माइनस अठारह बटे माइनस के सत्ताईस, कितने से, तो ये कटेगा छः से, सॉरी ये नौ से कट जाएगा, तो नौ दूना अठारह, नौ तीन सत्ताईस, माइनस दो बटे माइनस के तीन। माइनस माइनस काट भी सकते हैं इसको, दो बटे तीन लिखेंगे, हर के माइनस या अंश का माइनस, ये भी लिख सकते हैं। जो भी उत्तर माला में दिया हो आपको उसी के अनुसार करना है। इसके बाद अगला है इक्कीस बटे माइनस के छत्तीस, तो इक्कीस बटे माइनस के छत्तीस ये कितने से कटेगा, तीन से कटेगा, तीस आते इक्कीस, और ये माइनस का चिन्ह है तो हर में लगा रहेगा माइनस, ये ध्यान रखना, तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, सात बटे माइनस के बारह, माइनस का है कोष्ठक में रखो यहाँ भी। अगला देखते हैं ये कितने से कटेगा, तो ये देखिए ये चार से कटेगा, ठीक है ना। तो चार से कैसे काटेंगे, चार अट्ठे बत्तीस, चार नौ छत्तीस, सॉरी एक बार हम लिख लेंगे, माइनस के छत्तीस बटे चौंसठ, तो चार से चार नौ छत्तीस और ये चार से चार एकम चार हैं जी छः, दो बचे, दो यहाँ इसके आगे मान लिए जाते हैं, तो कितने हो गए चौबीस। अब चार का पहाड़ा पढ़ेंगे, चौबीस से ज़्यादा नहीं हो जाए, चार छः चौबीस, माइनस नौ बटे सोलह। आगे देखते हैं, अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला सवाल है माइनस तीन बटे चार बराबर, बॉक्स में खाली स्थान है माइनस बीस बराबर बॉक्स बटे में अट्ठाईस है। अब देखो ये यहाँ ये भरना है, इसको देखकर देखिए चार में कितने का गुणा किया कि बीस हो गया, माइनस बीस, माइनस पाँच का किया, अभी तो ये माइनस हो गया ना, माइनस भी ध्यान रखना, पाँच चौकी बीस, तो माइनस का ही अंश में करना पड़ेगा, ये माइनस लगा है पहले से, तो माइनस के पाँच का करेंगे माइनस तीन में, तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस के पंद्रह आएंगे यहाँ पर। अट्ठाईस, इसको फिर से देखना है, देखिए अट्ठाईस लगा, चार में कितने का गुणा किया कि अट्ठाईस हो गया, सात का, प्लस सात का, सात चौके अट्ठाईस, तो सात का इधर सात तीन इक्कीस, माइनस के इक्कीस। इधर भी ये बात ध्यान रखनी है। देखिए माइनस पाँच बटे माइनस आठ, आठ में कितने का गुणा किया कि चौबीस हो गया, आठ तीन चौबीस, माइनस तीन का, तो माइनस तीन का ऊपर पाँच तीन पंद्रह, माइनस माइनस प्लस। और देखिए पाँच में कितने का गुणा किया कि पच्चीस हो गया, पाँच में माइनस पाँच का, जब भी तो प्लस का पच्चीस आया तो पचम पच्चीस और पाँच अट्ठे चालीस। इधर ये देखना है सात में कितने का गुणा हुआ, चौदह आ गया, माइनस के चौदह, दो का माइनस दो, माइनस दो का नीचे नौ दूनी अठारह प्लस अठारह। इधर देखिए सात में कितने का गुणा हुआ, पैंतीस हो गया, सात पन्ना पैंतीस, पाँच का गुणा हुआ, पाँच का नीचे नौ पन्ना पैंतालीस, माइनस के पैंतालीस। अगला देखिए, अब इधर देखिए, देखिए ये क्या है, आठ का आधा हो गया चार, माइनस का चिन्ह भी हट गया। इधर भी देखिए आधा हो गया होगा, माइनस तीन तीस, माइनस तीस का पंद्रह, ऐसे पंद्रह में कितने का गुणा है कि साठ हो गया, पंद्रह चौकी साठ, माइनस चार का, तो माइनस चार का ऊपर चार चौकी सोलह, माइनस के सोलह। इसके बाद आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है प्रत्येक के समतुल्य तीन और परिमेय संख्याएं लिखिए। इसके समतुल्य तीन और लिखना है।
तो देखिए तीन और परिमेय संख्या कैसी होंगी, इसमें गुणा करेंगे हम कितने का, पहले तो दो का गुणा करेंगे, जैसे दो का अंश हर में दो दूनी चार, दो पंचे दस, फिर तीन का तीन दूनी छः, तीन पाँचे पंद्रह, फिर चार का चार दूनी आठ और चार पंचे बीस। इसके समतुल्य करना है तीन और, पहले दो का करेंगे, जैसे दो तीन चार करते जाते हैं, दो सत्ते चौदह, बाईस हो जाएगा, तीन का तीन सात इक्कीस, यहाँ पर माइनस के तैंतीस, चार का अट्ठाईस बटे माइनस के चवालीस। इसके बाद एक और है इसी का, उसमें क्या करना है हमें, माइनस पाँच बटे माइनस के माइनस के आठ बटे माइनस के पाँच, कितने का, पहले दो का, दो अट्ठे सोलह और, और दो पंचे दस, तीन का तीन आठे चौबीस बटे तीन पाँचे पंद्रह, चार का चार अट्ठे बत्तीस, चार पंचे बीस, ये है। तो इस तरीके से अभ्यास पूरी होती है। क्लास सेवेंथ की मैथ पूरी पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर इसी तरह की और वीडियोस आती रहेंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।